स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल STUDY SEEKERS में। आज हम डिस्कस करेंगे 9 SEPTEMBER 2022 के current affairs, जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे, और इसके साथ ही लास्ट में हम प्रीवियस डे के रिवीजन्स भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, उत्तर प्रदेश में किस जिले के जेल के खाने को 5 स्टार रेटिंग मिली है? तो इसका सही आंसर है option A Farrukhabad. Food safety and standard authority of India ने उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद जिले में स्थित जेल के खाने को 5 स्टार रेटिंग दिया है। हम आगे बढ़ें और बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। यहाँ की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश के फोक डांसेज हैं कथक डांस, ये इंडिया का क्लासिकल डांस भी है, चरकुला डांस, नौटंकी डांस, कजरी डांस और रासलीला डांस। उत्तर प्रदेश का नेशनल पार्क है दुधवा नेशनल पार्क। उत्तर प्रदेश में जीआई टैग है गोरखपुर टेराकोटा मिट्टी, मलिहाबाद दशहरी आम। उत्तर प्रदेश में विधानसभा सीटों की संख्या है 403, विधान परिषद सीटों की संख्या है 100, लोकसभा सीटों की संख्या है 80, राज्यसभा सीटों की संख्या है 31। उत्तर प्रदेश का स्टेट एनिमल है स्वैम्प डियर, स्टेट बर्ड है सारस क्रेन, स्टेट ट्री है अशोक, स्टेट फ्लावर है पलास, स्टेट डांस है कथक, स्टेट स्पोर्ट है फील्ड हॉकी। आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश से हाल ही के current affairs. भारत का पहला पैरा बैडमिंटन एकेडमी लखनऊ में खोला गया है। उत्तर प्रदेश को नेशनल वाटर अवार्ड्स में पहला स्थान मिला है। पीएम मोदी ने महोबा से उज्ज्वला 2.0 योजना शुरू किया है। गणतंत्र दिवस परेड में उत्तर प्रदेश की झांकी को बेस्ट झांकी का अवार्ड मिला है। कंगना रनावत को उत्तर प्रदेश के एक जिला एक उत्पाद का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। उत्तर प्रदेश में निर्भया पहल शुरू किया गया है। उत्तर प्रदेश कागज रहित बजट पेश करने वाला भारत का पहला राज्य है। उत्तर प्रदेश को ई पंचायत पुरस्कार 2021 मिला है। उत्तर प्रदेश का भरतौल गांव आरओ कनेक्शन देने वाला पहला गांव है। उत्तर प्रदेश ने सब्जियों का उत्पादन सबसे ज़्यादा किया है। उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती से स्कूल चलो अभियान शुरू किया गया है। स्मार्ट सिटीज़ मिशन के तहत उत्तर प्रदेश सर्वश्रेष्ठ राज्य बना है। लखीमपुर खीरी में उत्तर प्रदेश का पहला हाथी रिजर्व बनाया गया है। भारत के पहले अमृत सरोवर का निर्माण उत्तर प्रदेश के रामपुर में किया गया है। आगरा में भारत का पहला वैक्यूम आधारित सीवर बनाया गया है। बलरामपुर में उत्तर प्रदेश का पहला जनजातीय संग्रहालय खोला गया है। बिजली संबंधित शिकायतों के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने संभव पोर्टल शुरू किया है। हर मंडल में अटल आवासीय विद्यालय बनवाने की घोषणा उत्तर प्रदेश सरकार ने की है। हाल ही में उत्तर प्रदेश में आपदा मित्र और आपदा सखी परियोजना शुरू किया गया है। लखनऊ में आम महोत्सव का आयोजन किया गया है। उत्तर प्रदेश भारत के पहले एजुकेशन टाउनशिप की स्थापना करेगा। लखनऊ में भारत के पहले नाइट सफारी का विकास किया जाएगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किस राज्य को इंटरनेशनल ट्रिबल अवार्ड 2023 प्रदान किया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल।
Pacific Asia travel writers association ने बंगाल को बेस्ट डेस्टिनेशन फॉर कल्चर के लिए इंटरनेशनल ट्रैवल अवार्ड 2023 दिया है। हम आगे बढ़ें और बात करें पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी। पश्चिम बंगाल के फोक डांसेज हैं धुनुची डांस, कीर्तन डांस, छाऊ डांस और गंभीर डांस। पश्चिम बंगाल के फेस्टिवल्स हैं दुर्गा पूजा, डोल पूर्णिमा, जमाई सोसस्ती, पोइला बैसाख और भाई फोनता। पश्चिम बंगाल का नेशनल पार्क है Gorumara national park, Buxa national park, Sundarban national park और सिंगालीला नेशनल पार्क। पश्चिम बंगाल में विधानसभा सीटों की संख्या है दो सौ चौरानबे, लोकसभा सीटों की संख्या है बयालीस, राज्यसभा सीटों की संख्या है सोलह। पश्चिम बंगाल का स्टेट एनिमल है फिशिंग कैट, स्टेट बर्ड है किंगफिशर, स्टेट फ्लावर है सेफाली, स्टेट ट्री है चाटिम। आइए देखते हैं पश्चिम बंगाल से हाल ही के current affairs. पश्चिम बंगाल ने student credit card scheme launch किया है। स्वास्थ्य साथी स्कीम को पूरे राज्य में लागू किया है। पश्चिम बंगाल ने दुआरे सरकार योजना लागू किया है। पश्चिम बंगाल में ग्यारहवीं राष्ट्रीय संस्कृति का आयोजन किया गया था। बारहवीं राष्ट्रीय संस्कृति का आयोजन आंध्र प्रदेश में किया गया है। दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। पश्चिम बंगाल ने प्रशिक्षालय शुरू किया है। हाल ही में पश्चिम बंगाल में जल सपनों योजना चलाया गया है। नई शिक्षा नीति की जांच के लिए पश्चिम बंगाल ने 10 सदस्यीय समिति का गठन किया है। हाल ही में एनजीटी ने पश्चिम बंगाल पर 3500 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किस राज्य में भारत का पहला बायो विलेज स्थापित किया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी त्रिपुरा। त्रिपुरा का दासपारा गांव भारत का पहला बायो विलेज होगा, जिसका मतलब है कि दासपारा गांव में अब फर्टिलाइजर्स का उपयोग नहीं होगा, यहाँ पे सोलर सिस्टम्स का उपयोग होगा। और सरल शब्दों में कहें तो दासपारा गांव पूरी तरह से ये पर्यावरण के अनुकूल होगा। हम आगे बढ़ें और बात करें त्रिपुरा की, तो त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है। त्रिपुरा के गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर. त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं मानिक शाह। त्रिपुरा के फोक डांसेज हैं Goria dance, Mamita dance, Hojagiri dance, Tangviti dance, Lewang Bumani dance. Tripura के फेस्टिवल्स हैं गारिया पूजा, खर्ची मेला, नीरमहल वाटर फेस्टिवल और पौष संक्रांति। त्रिपुरा में ट्राइब्स पाई जाती है Tripuri tribe, Reang tribe, Jamatia tribe और मोग ट्राइब। त्रिपुरा में नेशनल पार्क है clouded leopard national park, Rajbari national park. Tripura का स्टेट एनिमल है fiery leaf monkey, state bird है green imperial pigeon, state flower है Indian rose chestnut, state tree है अगारवुड। आइए देखते हैं त्रिपुरा से हाल ही के current affairs. त्रिपुरा 19 जनवरी 2022 को चौवालीसवां कोकबोरेक दिवस मनाया है। त्रिपुरा ने 21 जनवरी 2022 को अपना 50वां राज्य स्थापना दिवस मनाया है। विश्व के पहला बांस से निर्मित क्रिकेट बैट और स्टंप्स का निर्माण त्रिपुरा में किया गया है। त्रिपुरा में जागृत त्रिपुरा डिजिटल प्लेटफॉर्म शुरू किया गया है। My pad my right project की शुरुआत त्रिपुरा में की गई है। त्रिपुरा में बॉर्डर हाट शुरू किया गया है।
सरकारी नौकरियों में महिलाओं को 33 परसेंट आरक्षण त्रिपुरा सरकार ने दिया है। त्रिपुरा में चा श्रमिक कल्याण योजना चलाया गया है। दारलोंग समुदाय त्रिपुरा में पाए जाते हैं। निक्सी एनसीएस ने अंतर्राष्ट्रीय डाटा सेंटर खोलने की घोषणा त्रिपुरा में की है। हाल ही में त्रिपुरा में लर्न विथ अर्न योजना शुरू किया गया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पीएम टीबी मुक्त भारत अभियान को कौन लॉन्च करेगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी। आज यानी कि 9 सितंबर को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी पीएम टीबी मुक्त भारत अभियान को लॉन्च करेंगी। इसके साथ ही ये निक्षय 2.0 पोर्टल भी लॉन्च करेंगी। भारत का एम है कि वो 2025 तक टीबी मुक्त हो जाए। बात करें टीबी की तो ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरिया से होता है। और आप यहाँ से एक चीज़ याद ये रखिएगा कि लक्षद्वीप और जम्मू कश्मीर का बड़गांव जिला, ये दोनों टीबी फ्री हो चुके हैं। हम आगे बढ़ें और बात करें हाल ही में चलाई गई प्रमुख योजनाओं की, तो जगन्नाथ स्मार्ट टाउनशिप योजना आंध्र प्रदेश सरकार ने शुरू किया है। सेहत पहल रक्षा मंत्रालय ने शुरू किया है। रैंप कार्यक्रम एमएसएमई मंत्रालय ने शुरू किया है। पीएम डिवाइन योजना का संबंध पूर्वोत्तर भारत के विकास से है। माझी वसुंधरा अभियान महाराष्ट्र सरकार ने शुरू किया है। अम्मा और बहिनी योजना सिक्किम सरकार ने शुरू किया है। संभव और स्वावलंबन पहल एमएसएमई मंत्रालय ने शुरू किया है। नान मदुलवन योजना तमिलनाडु सरकार ने शुरू किया है। युविका कार्यक्रम इसरो ने लॉन्च किया है। सुजलम 2.0 जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। स्कूल चलो अभियान उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू किया है। विमेंस एट वर्क कार्यक्रम कर्नाटका सरकार ने लॉन्च किया है। मुख्यमंत्री मित्तान योजना छत्तीसगढ़ सरकार ने लॉन्च किया है। लाडली लक्ष्मी 2.0 योजना मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। भारत टैप पहल हरदीप एस पुरी ने लॉन्च किया है। पीएम श्री योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुरू किया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत के तीन शहरों को यूनेस्को की ग्लोबल नेटवर्क लर्निंग सिटीज़ में शामिल किया गया है, कौन सा एक शामिल नहीं है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी वाराणसी। भारत के जिन तीन शहरों को यूनेस्को की ग्लोबल नेटवर्क लर्निंग सिटीज़ में शामिल किया गया है वे हैं त्रिशूर, नीलम्बूर और वारंगल। त्रिशूर और नीलम्बूर केरल का शहर है, वारंगल ये तेलंगाना का शहर है। हम बात करें वाराणसी की, तो वाराणसी को हाल ही में एससीओ की कल्चरल कैपिटल बनाया गया है। हम आगे बढ़ें और बात करें यूनेस्को की, तो यूनेस्को की स्थापना 16 नवंबर 1945 में हुई थी। इसका मुख्यालय पेरिस में है। इसके डीजी हैं ऑड्रे ऑजले। बात करें कि भारत में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट कितनी है, तो ये है 40। भारत की पहली वर्ल्ड हेरिटेज साइट थी आगरा फोर्ट और अजंता केव्स। भारत की उनतालीसवीं वर्ल्ड हेरिटेज साइट है रमप्पा टेम्पल। भारत की चालीसवीं वर्ल्ड हेरिटेज साइट है धौलावीरा। हाल ही में होयसला के मंदिर को विश्व धरोहर सूची में शामिल करने के लिए नामित किया गया है। भारत में यूनेस्को की इंटेंजिबल हेरिटेज है चौदह। भारत की पहली इंटेंजिबल हेरिटेज थी रामलीला। भारत की चौदहवीं इंटेंजिबल हेरिटेज है दुर्गा पूजा। हाल ही में गरबा को यूनेस्को की सांस्कृतिक सूची में शामिल करने के लिए नामित किया गया है। भारत में यूनेस्को क्रिएटिव सिटी नेटवर्क है छः। भारत का पहला क्रिएटिव सिटी नेटवर्क था वाराणसी और जयपुर। भारत का छठा क्रिएटिव सिटी नेटवर्क है श्रीनगर।
भारत में यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व बारह हैं। भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व था नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। भारत का बारहवां बायोस्फीयर रिजर्व है पन्ना टाइगर रिजर्व। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इंडिया पैसिफिक इकोनॉमिक फोरम का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका सही आंसर है option B Los Angeles, America. Bharat की तरफ से इंडिया पैसिफिक इकोनॉमिक फोरम में भाग लेंगे भारत के वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल जी। हम आगे बढ़ें और बात करें हाल ही में हुए सम्मेलन और बैठक की, तो इंडिया इंटरनेशनल सी फूड्स दो सौ दो हज़ार तेईस कोलकाता में आयोजित होगा। Gulf countries investment summit Jammu Kashmir में आयोजित होगी। इंटरनेशनल जियोलॉजिकल कांग्रेस नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। जी सेवन कृषि मंत्रियों की बैठक जर्मनी में आयोजित हुई है। वन ओशियन समिट फ्रांस में आयोजित हुआ है। कॉप ट्वेंटी सिक्स ग्लासगो स्कॉटलैंड में आयोजित हुआ है। विंग्स इंडिया 2022 हैदराबाद में आयोजित हुआ है। राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन हेलिक्स कनाडा में आयोजित हुआ है। India global forum summit Bengaluru में आयोजित हुआ है। वाटर कॉन्क्लेव असम में आयोजित हुआ है। वैश्विक आयुष निवेश और नवाचार सम्मेलन गांधीनगर में आयोजित हुआ है। कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव इंडिया में आयोजित हुआ है। स्मार्ट सिटीज स्मार्ट अर्बनाइजेशन सम्मेलन सूरत में आयोजित हुआ है। पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन मुंबई में आयोजित हुआ है। इक्कीसवीं विश्व कांग्रेस ऑफ अकाउंट्स इंडिया में आयोजित हुई है। सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन बेंगलुरु में आयोजित हुआ है। तीसरा ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। टेक्सकॉन सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। जी ट्वेंटी शिक्षा मंत्रियों की बैठक बाली इंडोनेशिया में आयोजित हुई है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किसे यूनाइटेड किंगडम में गृह मंत्री बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सुएला ब्रेवरमैन। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इन्हें तो यूनाइटेड किंगडम का गृह मंत्री बनाया गया है, तो इन्हें हम क्यों याद करें? तो आपको इन्हें याद रखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि सुएला ब्रेवरमैन ये इंडियन ओरिजिन है, या कहें कि ये भारतीय मूल की हैं, इसलिए आपको इन्हें याद रखना ज़रूरी है। हम आगे बढ़ें और बात करें यूनाइटेड किंगडम की, तो यूनाइटेड किंगडम की राजधानी लंदन है। यूनाइटेड किंगडम की मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग। यहाँ के प्रधानमंत्री हैं लिज ट्रस। आइए देखते हैं यूनाइटेड किंगडम का map. यूनाइटेड किंगडम एक यूरोपियन कंट्री है। यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस को अलग करता है डोवर स्ट्रेट। यूनाइटेड किंगडम की चार कॉन्स्टिट्यूएंट कंट्री है। एक है स्कॉटलैंड जिसकी कैपिटल है एडिनबर्ग, दूसरी है इंग्लैंड जिसकी कैपिटल है लंदन, तीसरी है वेल्स जिसकी कैपिटल है कार्डिफ, चौथा है नॉर्दर्न आयरलैंड जिसकी कैपिटल है बेलफास्ट। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किसे शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी बी के त्यागी। हम आगे बढ़ें और बात करें महत्वपूर्ण नियुक्तियों की, तो मनोज कुमार को अध्यक्ष बनाया गया है खादी विकास और ग्राम उद्योग आयोग का। रेणु सिंह को निदेशक बनाया गया है वन शोध संस्थान का। विनय मोहन क्वात्रा को विदेश सचिव बनाया गया है। शांति श्री धुलीपुड़ी को कुलपति बनाया गया है जेएनयू का। मनोज सोनी को अध्यक्ष बनाया गया है संघ लोक सेवा आयोग का। पमिला जसपाल को सीएफओ बनाया गया है ओएनजीसी का। तरुण कपूर को सलाहकार बनाया गया है पीएम मोदी का।
अजय कुमार सूद को प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार बनाया गया है। विवेक रुसिया को कल्याण आयुक्त बनाया गया है। निधि छिब्बर को अध्यक्ष बनाया गया है सीबीएसई का। प्रदीप कुमार मोहंती को अतिरिक्त प्रभार दिया गया है लोकपाल के अध्यक्ष का। राजीव कुमार को मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया गया है। नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी पहली महिला अध्यक्ष बनाई गई हैं सीएसआईआर की। राजेश गेरा महानिदेशक बनाए गए हैं राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के। रंजना प्रकाश देसाई अध्यक्ष बनाई गई हैं प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की। परमेश्वरन अय्यर सीईओ बनाए गए हैं नीति आयोग के। पीयूष गोयल सीईओ बनाए गए हैं नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड के। समीर वी कामत अध्यक्ष बनाए गए हैं डीआरडीओ के। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किसने बाईसवां दुबई ओपन चेस टूर्नामेंट जीता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए अरविंद चिदम्बरम। हम आगे बढ़ें और बात करें खेल से संबंधित महत्वपूर्ण current affairs, तो कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 ऑस्ट्रेलिया में आयोजित होगा। दूसरा खेलो यूनिवर्सिटी गेम्स जैन यूनिवर्सिटी ने जीता है। हर्षदा गरुड़ ने स्वर्ण पदक जीता है आईडब्ल्यूएफ जूनियर विश्व कप में। भारत ने अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप जीता है। केरल ने संतोष ट्रॉफी जीती है। हिमाचल प्रदेश ने विजय हजारे ट्रॉफी जीता है। थॉमस कप जीता है भारत ने। निखत जरीन ने स्वर्ण पदक जीता है विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप में। गुजरात टाइटंस ने आईपीएल 2022 जीता है। भवानी देवी ने कॉमनवेल्थ फेंसिंग चैंपियनशिप जीता है। उबेर कप जीता है दक्षिण कोरिया ने। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल गुजरात में आयोजित हुआ है। सुपर नोवाज ने वुमेन्स टी ट्वेंटी चैलेंज जीता है। इंडिया ने कांस्य पदक जीता है हॉकी एशिया कप में। राफेल नडाल ने फ्रेंच ओपन में पुरुष एकल का खिताब जीता है। नोवाक जोकोविच ने विंबलडन ओपन में पुरुष एकल का खिताब जीता है। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारत ने इकसठ पदक जीते हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। इंटरनेशनल वल्चर अवेयरनेस डे किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सितंबर के पहले शनिवार। इंटरनेशनल वल्चर अवेयरनेस डे सितंबर के पहले शनिवार को मनाया जाता है और 2022 में ये 3 सितंबर को मनाया गया है। हम आगे बढ़ें और बात करें सितंबर के महत्वपूर्ण दिनों की, तो 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया जाता है। 3 सितंबर को स्काई स्क्रैपर डे मनाया जाता है। 5 सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस और इंटरनेशनल डे फॉर चैरिटी मनाया जाता है। चलते हैं अपने कल के रिवीजन्स पर। किस राज्य के शिक्षा विभाग ने Samarth e governance portal launch किया है? तो इसका सही आंसर है उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, चर्चा में रही नेहरू बोट रेस का संबंध किस राज्य से है? तो इसका सही आंसर है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ सरकार ने तीन नए जिले का निर्माण किया है, अब छत्तीसगढ़ में कुल जिलों की संख्या कितनी हो गई है? तो इसका सही आंसर है इकतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली इंट्रानेजल कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का नाम क्या है? तो इसका सही आंसर है इनकोवैक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पीएम श्री योजना को लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर है नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किसे कनाडा में अपना राजदूत नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर है संजय वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और जापान के मध्य मंत्री स्तरीय दो प्लस दो वार्ता का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका सही आंसर है टोक्यो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Subroto cup football international tournament का शुभारंभ कहाँ से किया गया है? तो इसका सही आंसर है नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकमान्य साहित्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो इसका सही आंसर है तन्नी केला भरानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल डे फॉर चैरिटी किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है पाँच सितंबर। आप लोगों से कल का सवाल था, हर घर में आरओ फिल्टर का कनेक्शन देने वाला उत्तर प्रदेश का पहला गांव कौन सा है? तो इसका सही आंसर है भरतौल। आप लोगों के लिए आज का होमवर्क है, भारत की पहली इंट्रानेजल कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का नाम क्या है? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। आज के क्लास की pdf की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आपको आज के क्लास से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन या डाउट होता है तो आप हमारे Instagram अकाउंट पे मैसेज कर सकते हैं। Instagram अकाउंट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ अपनी इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको हमारी आज की यह क्लास पसंद आई होगी और डेली ऐसे ही इंपॉर्टेंट current affairs को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।